स्वागत है आप सब का मैं विवेक बंदुरा इंटरनाशनल मोडिवेशन स्पीकर लीडर्शिप कंसाल्टेंट बिजनेस कोच दुनिया की सबसे बड़ी एर कंडिशन कंपनी ग्री दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी अच्छा ग्री का नाम क्यों नहीं घ्री जादा OEM करता था ग्री खुद का a-c नहीं बनाता था कम बनाता था दूसरों के लिए असी बनाता था ग्री अभी अइंडिया पहुचा नहीं ग्री दुनिया भर में काम कर रहा है वरल्ड का सबसे बड़ा air conditioning company agree हर दुनिया में हर तीन में से एक AC ग्री का है ग्री जो है होंग कॉंग बेस कंपनी है यह बिसिकली residential air conditioner बनाना refrigeration का बनाना smartphone का बनाना home appliances के लिए काम करना air source water heater करना central air conditioner करना intelligent equipment बनाना मतलब ग्री जो है ना एक बहुत बड़ा gamit है आज बड़े बड़े ब्रैंट के लिए ग्री एसी बना रहा है आज मैं बड़ा खुल के बोलूँगा ग्री के बारे में क्यों बोलूँगा दो कारण है एक सधारन से लड़के की बड़ी सुन्दर कहानी और दूसरा प्रॉड़क्त ग्रेट अमित हिटलर की कहानी तुम्हें आपको बताई रहा हूं लेकिन जो प्रॉड़क्त ग्रेट एक्सपिरेंस है जिबसे मैं इस इन्हों ने मेरे को बहुत पुश्ट किया कि बंदरा जी ग्री का इसी लगा लो मैं ग्री ग्री अब क्या यह ग्री नारियल की ग्री हमनों तो क आप फ्लाइट किसकी पकड़ो विस्तारा की हैं जी गो एर की नहीं अगर जेब में पैसे हैं फाइस्टार होटल जाना है तो अबरोई में जाओ अगर आपकी जेब में पैसे हैं पर्फियूम खरीजना है तो स्किन का खरीदो अगर आपकी जेब में पैसे हैं तो एसी किस तेंपरेचर हो तो अंदर 55 का फीलिंग आता है और मैंने हर एसी लगा के दिखा चलता नहीं था लेकिन यह ग्री का एसी जिस दिन मैंने लगाया ना उस दिन से मैं आज पहले 16 डिग्री टेंपरेचर रखता था तीन फैन रखता था फिर भी गर्मी रहती थी ठंडक नहीं हो पंड डिग्री के हिसाब से इसके करण जो एक्सपिरियंस मिला रात को नीन नहीं टूटी इनका डबल कंप्रेसर का एक सिस्टम होता डबल कंप्रेसर मालूं क्या ओता यह तो श्क्रेच कंप्रेसर यह किसी के पास लिए यह सिस्टम खाली ग्री बनाई इसकी इंवेंशन पेटेंटिट टेकनालोजी है ये सब जगे क्या है सिंगल कंप्रेशर है आपको मालूम है जब आगर आपने इकल डिगरी सेट कर दिया तिंप्रेशर जैसे ही बाता वरन इकल डिगरी के आसपास पहुचा तो वह ठक करके कंप्रेशर बंद हो जाएगा और गरम हो जाएगा तो उसके बाद जब वो वापस एकिल डिगरी से उपर जाएगा 23-24 डिगरी पर ठक कर गया चलू होगा फिर ठंडा करना चूरू करेंगा फिर ठक बंद हो गया फिर चलू हो गया फिर बंद हो गया पिर राध मरा आपकी नीन तूड़ जाती है कहीं बार हैं जी यह गरम हो ग तो महीं आप पर जाते हो तोहाई बहुत फूखता जब नीचे आते हो पाडी से तो फीर ठीक हो जाती रिलाइक फिर उफ़ जाते हो तो ओपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे बहुत जान लगती है अपने गारी देखिए ना पाड़ी पर खड़ी पाड़ी पर चड़ती है एकडम उपर तो उसमें क्या है छोटा गेर और एक्सिलेटर जादा उसमें बहुत तेल फोक जाता है बिजली में भी ऐसा ही होता है सिंगल स्टेज कंप्रेसर में सब्जब करें प्रॉब्लम है तो जी टेंड़ टेक्नोलजी धी इनकी स्ट्राटेजी सुनी तरहме तान ने से अदर्ण से टेक्ना आर नढीस drie स्ट्राटेजी अभी तक डुनिया पांचativa हैं रोबोत यहां बना देते हैं क्या हाँ पॉर्वोट नहीं बना देते हैं आदमी नीुका्र नहीं काम कर रे हैं यह पॉर्वोट बनाते हैं अपने लिए उसी करते हैं ध्यूसरों कोई बेजत हैं साथ मीलिए juslike िना रही है झी अर न्डी सेंटर इन के पर्डंदीट केपिदी इतनी बड़ी है कि लगबग 30 लाइक स्क्वार मीटरवेटिकन स्टी यह उसके लगबब बराबर है वह 4,000,000 स्क्राइ्ट रहे हैं इनकी खाली फैक्टरी 3,000,000 स्क्राइ्ट किए की सबसे बड़ी कंपनी हर तीन में से एक एसी ग्री का था मैंने अपने फार्म हाउस पे लेट्रिशन को बोला बिजली कंजम्शन चेक कर तो मैं चेक किया जी समझ में आता है कि एलेडी जो है वो दस वाट पे चलती है सी एफल चौदा वाट पे चलता है पंका पैंतिस से प अजी रीटेलर डिस्ट्रिबूटर इसलिए का इसी लेकर क्या रहा है क्योंकि कंजिमर बात पर पूछ रहा है ग्री कहा है मैंने ग्री के बारे में सुन रहा हूं आजकल ग्री की बात हो रही है ना आप देखते अमेरिका के अंदर भी जो मनहेटन है वहां पर टाइम बाते आपको लग रहा होगा कि मैं ये ग्री ब्राइंड को प्रमोट कर रहा हूं आपको ठीक लग रहा है कर रहा हूं प्रमोट और करूंगा अचली कुछी दिलकुछ हो जाती है ना आदमी उसको खुल के प्रमोट करता है मेरे जैसा हाई एनरजी आदमी जिसको डीप स्ल नहीं मिलती है पर भी उसको प्रमोट करता है